गुड मॉर्निंग स्टुडेंट क्लास 9th मैट्स हम कर रहे हैं चैप्टर नमबर 14 एस्टेटिक्स और आज हम करेंगे इस चैप्टर की 14.3 एक्सेसाइज और इस एक्सेसाइज का हम सॉल्व करेंगे क्लास 9 नमबर 9 आपके पास गीवन है 100 surnames were randomly picked up from a local telephone directory and a frequency distribution of the number of letters in the English alphabet in the surnames was found as following it means कि यहाँ पर क्या देखी रखा है 100 surnames दिये अब उन 100 surnames में से हमें क्या करना है randomly कोई साभी surnames उठाना है खाहा से उठाना है local telephone diary एक diary आती है directory देखा होगा जिसमें बहुत सारे numbers लिखे वे रहते with name right तो हमें 100 surnames already given है उसमें से randomly उठाना है 100 surnames randomly pick करना है पूरी diary में से जिसकी frequency distribution उन्होंने देखे रखा है right तो number of letters मतलब उनके surnames में एक से चार लेटर हो जैसी किसी का surnames बहुत ही छोटा होता है suppose Roy, Roy मतलब यह तो इसमें number of letters कितने है 3 तो ऐसे सरनेम जिसमें number of letters 1 से लेके 4 तक होते है तो इसे total सरनेम कितने है 6 है फिर 426, 426 it means क्या हो जाएगा यह देखते है यह वाला क्या है 1,2,3,4,5,6,6 दिख रहे है ऐसे सरनेम जिसमें 4 से 6 alphabet हो ऐसे सरनेम कितने है 30 जैसे सरमा हो गया दूबे हो गया कितने alphabet है इसमें 5 मतलब 4 से 6 alphabet के लिए कितने सरनेम हम उठा रहे है इसमें 30 है क्लियर हुआ रिंडम ली उठा रहे है हमें नहीं पता उठाने के बाद जब 100 सरनेम हो जाएंगे तो इसमें हम alphabet count करके अलग-अलग कर देंगे separate तो जैसे सरनेम जिसमें 4 से 6 हो alphabet वो कितने है 30 फिस 6 से लेके कितने हो 6 से 8 तक के alphabet हो उसमें कि आस वो हो जाएंगे कितने हो जाएंगे number of सरनेम 44 जैसे सरनेम है चंदन अब इसमें alphabet count करो 1 2 3 4 5 6 7 7 आ रहा है मतलब 6 से 8 के बीच में आ रहा है तो यह वाला सरनेम कहा जले जाएगा इस वाले में तो ऐसे कितन सरनेम है जिसमें alphabet 6 से 8 तक के हो 44 है 8 to 12 उसमें कितने है 16 और 12 to 20 जैसे किसी का सरनेम बहुत बढ़ा होता है तो ऐसे जिसमें number of alphabets क्या हो बहुत जादा हो तो ऐसे कितने हैं सरनेम 4 तो यह उन्होंने distribution टेबल दे के रखिए रखिए रख फाइंड क्या करना है now the find draw a histogram to depict the given information सबसे पहले हमें क्या find करना है histogram find करना है अब histogram find करने के लिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि इन सबका class interval कैसा होना चाहिए equal और जिस point पे end हो महीं से start अब एक condition तो उसमें clear है कि जहाँ पे end होरा महीं से क्या होरा start तो histogram तो बन सकता है जैसे 1 से 4 पे end होरा है तो 4 से 6 फिर 6 से 8 8 से 12 12 से 20 एंडिंग पॉइंट तो correct है बट इसमें class interval आप देखो तो कितने का है 3 का मतलब 4 में से 1 को minus करा तो कितना आया 3 4 से 6 में कितने का है 2 का 6 से 8 में 2 का फिर 4 का और फिर 8 का अब आप देखेंगे कि ये वाला जो difference है ये equal एक या हर एक में न मतलब यहां पर हमेशा दो चीजे धियान रखना है एक तो सबका class interval का जो difference है वो equal होना चाहिए second जिस point पर end हो महीं से क्या होना चाहिए start तो एक point तो correct है कि जहां end हो रहा महीं से start है बट इसमें difference कैसा है unequal है इसके लिए अब हम क्या करेंगे देखिए the width of the class interval in the given data is varying definitely अलग difference हा रहा है we know that the area of rectangle is proportional to the frequencies in the histogram definitely इसमें जो area of triangle है वो किसके proportional हो जाएगा frequency के मतलब हम formula लगा कि एक new table बनाएंगे जिसके द्वारा क्या बनाएंगे graph कौन सा histogram thus the proportional of the number of surnames per two letter मतलब हम हमेशा किसका multiply करेंगे two का per two letter interval can be calculated as given in the table मतलब सबसे पहले हमें क्या बनानी पड़ेगी table बनानी पड़ेगी तब ही हमारा क्या graph बनेगा histogram clear तो देखिए ये already given है आपके पस number of letters और number of surnames ये दो चीजे गीवन है ये आपकी हो गई frequency clear 1 to 4 कितना given है 6 सरने में और 1 to 4 में difference कितना है मैंने सिखाया था width of the class width मतलब कितने का difference है 3 का कैसे पता चलेगा कुछ भी नहीं करना है ये जो class इंटर है upper में से lower को minus कर देंगे तो automatic इसमें क्या आजाएगा difference 3 आ रहा है 6 में से 4 को minus करा कितना आ गया 2 8 में से 6 को minus करा कितना आ गया 2 12 में से 8 को minus करा कितना आ गया 4 20 में से 12 को minus करा कितना आ गया 8 तो आपको width of the class पता चल गई होगी सब की अलग-अलग आ रही है अगर यह सेम होती तो हम definitely क्या direct histogram बना लेते बट यह क्या है अलग-अलग है अब length of rectangle तो हमेशा याद रखना frequency upon difference into यहां किसका multiply हो जाएगा 2 का क्यों हो जाएगा यहां पर देखे रखा है उसने यह per two letters interval जब यहां पर जो value दे हमेशा हम क्या करेंगे उसका multiply करेंगे तो देखे यह formula है तो देखे यह है 6 यह उसका difference और multiply by कितना हो जाएगा 2 तो यह हो गया 3 2 जा 6 और 2 2 जा कितना हो गया 4 देखे यह value आ रही है 4 I hope आपको समझ में आ गया length of rectangle कैसे निकालते इसके पहले वाले sum में भी हमने ऐसा करा था बहुँआ पर multiply किससे करा था हर एक में 1 से यहां पर हर एक में हम किससे करेंगे 2 से क्योंकि per 2 letter given है right second के लिए आ जाएगा again frequency upon में तो इसकी frequency कितनी है यहां पर 30 upon में difference कितना है 2 multiply by 2 तो करना ही है तो यह से direct क्या हो गया cancel कितना आ रहा है 30 second table आपके पास आ गई third के लिए third में frequency कितनी है 44 difference कितने का है 2 का again किससे multiply करेंगे 2 से 2 से 2 क्या हो गया cancel, कितना आ रहा है, 44, clear, now the fourth, fourth में frequency कितनी है, 16, difference कितने का है, 4 का multiply किस से करेंगे, 2 से, तो देखो, 4, 4 जा, 16, और 4, 2 जा, कितना हो गया, 8, 8 आ रहा है answer, clear, अब हमारे पास next है, next क्या है, हमारे पास 4, frequency, difference कितना है, 8 है, multiply किस से करेंगे, 2 से, तो देखिए, यह हो जाएगा, 4 2 जा, 8, और यह 2 से 2, cancel, कितना आ गया, 1, clear, अब यहां से यह clear होता है, अब आप देखेंगे, कि class interval कहां से कहां तक given है, 1 से 20, या तो आप 2, 2 का difference ले लो, या फिर 4, 4 का, किस का ले ले लेते हम, X axis पे किस का ले ले लेते, 2, 2 का, और length of rectangle कहां से कहां तक given है, हमारे पास, length of rectangle 1 से लेके, highest कितना है, 44, तो आप 5, 5 का difference ले लो, 5, 5 का भी ले सकते है, या 4, 4 का भी, as you wish आप पे depend करते है, या 4, 4 का ले लो, तो देखेंगे, यहां पे देखेंगे, यह आपका X axis हो गया, यह Y axis हो गया, right, Y axis हो गया, clear, अब देखेंगे, यहां पे per 2 letter interval, right, proportional number of letters, clear, अब हमने अभी बताया था, कि यह कहा था कि गिवन 20 तक, तो यहां पे देखेंगे, 1 से लेके, डारेक्ट उनोंने 20 तक लिया, आप चाहो तो 2, 4, 6, 8, एसे भी आप 1 cm की distance पे ले सकते है, हो सकता है, आपकी कॉप में 20 टक के numbers न आए, तो आप क्या करोंगे, 2, 2 के difference से ही लेना, clear, okay, अब Y axis, Y axis पे देखेंगे, सबसे छोटी value definitely कितनी है, 1 है, और सबसे बड़ी value कितनी है, 44, तो clear है कि आप क्या करेंगे, 1, 1 का difference ले लेंगे, या 5, 5 का ले लिया, right, 5, 5 का difference ले ले लिया, clear, अब हम बनात से class interval, 1 से 4, मतलब 1 वाले number को भी कहा तक मुझे लेके जाना है 4 तक, और 4 वाले को भी कहा तक लेके जाना है 4 तक, right, तो देखिए, 1 वाले data को मैं 4 तक लेके जारी, 4 तक मतलब 5 से 1 line नीचे, वो 4 वाले को भी इन दोनों को join कर दिया, right, ये बन गया आपका 4, और ये हो मुझे उपर कहा तक लेके जाना है, 30 तक लेके जाना है, right, और 6 वाले number को भी मुझे कहा तक लेके जाना है, 30 तक, right, तो देखिए, 4 वाले को मैं बढ़ाऊंगी, कहा तक, 30 तक, ये लेके गई, और 6 वाले numbers को भी मैं कहा तक लेके गई, 30 तक, यहा तक, इसको बढ़ा दिय तो यहां पर आगे आपका 30, इसको आप चाहो तो शेड़ेट कर दो, अब यहां पर आपका जो हिस्टोग्राम बनेगा, बार ग्राफ होता है, डिफरेंस रहता है, हर एक कॉलम अलग-अलग होता है, इक्वल डिस्टेंस पे, हिस्टोग्राम चिपक-चिपक के बनते है, लेक लेकिन यह क्या अनिक्वल डिस्टेंस, मतलब इसका जो डिफरेंस है, अलग-अलग रहेगा, ठर्ड है हमारे पास 6 to 8, 6 to 8 को कहा तक बढ़ाना है, 44 तक, मलब 6 को भी आप कहा तक बढ़ाऊंगे, 44 तक, यह 45 से एक लाइन नीचे, 44 तक, और 8 को भी कहा तक लेके जाओगे, 44 तक, इन दोनों को क्या करोगे, मिला दोगे, यह कहा तक हम लेके गए, 44 तक, इसको क्या कर देंगे, शेड़ेट पाट, आप चाओ तो शेड़ेट कर दो, यह खाली भी रख सकते हो, ड़सन्ट मैटर, उसके बाद हम देखेंगे, कौन सा, 8 to 12, 8 to 12, 8 को कहा तक बढ़ाना, 8 तक और 12 को भी कहा तक बढ़ाना, 8 तक, तो 8 को तो देखो, 8 तक, मतलब यह यहां ही तक का आएगा, 5 से उपर और 10 के बीच में, और 12 को भी यहां तक, इन दोनों को जोइन कर दिया, तो यह कहा तक बढ़ाया, 8 तक, इसको शेड़ेट कर दिया, उसके बाद हम देखेंगे 12 को कहा तक लेके जाना है, 1 तक और 20 को भी 1 तक, तो 12 को 1 तक लेके गए, और 20 को भी 1 तक, इसको जोइन कर दिया, यह लिख दिया 1, यह आपका क्या हो गया, शेड़ेट पार्ट हो गया, तो आप देख रहे होंगे कि हर एक कॉलम के से आप पास पास में चिपके वे, जब इसको अलग अलग हो तो वो बारग्राफ होता है, चिपके वे होतो हिस्टोग्राम होता है, तो यहाँ पे पह पर प्रोपर वे में लिखेंगे कि देखिये, यह वाले इसको हमने क्या बोला है, तो यहाँ पे डेफिनेटली मैंने क्या लिखा number of letters, यह आप इसीस पर, यह व the class interval in which the maximum number of surnames lie, मतलब एसे कौन से alphabete है, कौन से वाले जिसमें सबसे ज़्यादा number of letters हो, maximum surname कहां पर है, तो जिसका column सबसे उचा है, वो क्या है maximum number of letters तो 6 to 8, 6 to 8 मतलब एसे sarname जिसमें 6 to 8 alphabet रहते है, वो surname सबसे ज़्यादा है, तो देखो 6 to 8 is the class interval in which the maximum number of surname lie, हमें सिर्फ interval बताना, अगर यहां पर maximum बोला है, in case third part आपको बोल देते है, minimum numbers, minimum मतलब जिसमें सबसे कम surname हो, तो सबसे कम surname वाला कौन सा है, column 1, तो 1 में कौन सा हो जाता है 12 to 20, तो यहां पर हमारा answer आजाता, 12 to 20 class interval, right, maximum हम के लिए बोला, इसलिए कौन सा आजाएगा 6 to 8, और यह हमारे लिए क्या हो गए, answers, thank you अ, इसलिए आजाएग लग्याएभा लना हो, UX2 यहाज़ा हो, offense, बोला